जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra सीरीज में आज हम भाग पाँच संघ के बारे में बताएंगे। उसका इंपॉर्टेंट टॉपिक राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बारे में बताएंगे और बताएंगे bpsc droga एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। भाग पाँच संघ, जो कि अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक काफ़ी लंबा हो जाता है और इतना बड़ा टॉपिक एक दिन में ख़त्म कर पाना संभव नहीं है, बहुत बड़ा हो जाता है, क्योंकि समझ में अभी आना चाहिए। ऐसे कह-, कहने के लिए तो एक बार ऐसे बोल देंगे तो ख़त्म हो जाएगा, ऐसा तो नहीं है, क्योंकि उसको समझ समझ के पढ़ना है। तो उसमें से डिवाइड करके तीन टॉपिक, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, ये तीन टॉपिक के बारे में आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इससे पहले जो भी नए स्टूडेंट अभी अभी आया है वो brahmastra सीरीज का प्लान समझिए। पहला वीडियो जो आपको, जो अभी आप देख रहे हैं वो गाइड वीडियो, जिसमें क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं कि आपको क्या पढ़ना चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए और bpsc की दृष्टिकोण से कौन-कौन से टॉपिक महत्वपूर्ण है। इन सभी का जानकारी इस पहला वीडियो में आपको गाइड वीडियो में मिलेगा। Second video test video, topic wise test देने से आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आप अपने आप को आंक पाएंगे, अपने आप को पहचान पाएंगे कि हमारा कौन सा टॉपिक अच्छा है और कौन सा टॉपिक में अभी और मेहनत की ज़रूरत है। तो आप खुद एनालिसिस टेस्ट के माध्यम से अपने आप को कर सकते हैं। और लास्ट वीडियो जो डालते हैं वो एक्सप्लेनेशन वीडियो, तो एवरी डे आपको तीन वीडियो प्रोवाइड करवाते हैं। तो आप ये भी सोचते होंगे कि एक्सप्लेनेशन वीडियो में क्या करते हैं। एक्सप्लेनेशन वीडियो में टेस्ट का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं, जितने भी क्वेश्चन है उस क्वेश्चन के अलावा भी जो भी bpsc में एक्स्ट्रा फैक्ट है जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है उनको भी बताते हैं। तो आप यदि चाहते हैं कि सड़सठवीं bpsc हमें निकालना है तो आप तीनों वीडियो जरूर देखें, क्योंकि आपके लिए तीनों वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए देर न करते हुए आज का टॉपिक प्रारंभ करते हैं। आज का टॉपिक में पहला टॉपिक राष्ट्रपति। देखिए राष्ट्रपति का पॉलिटिकल साइंस में कहाँ से कहाँ तक वर्णन किया गया, तो राष्ट्रपति में आपको जो वर्णन मिलेगा वो वर्णन मिलेगा अनुच्छेद बावन से लेकर अनुच्छेद बासठ, क्योंकि हम लोग इक्यावन का ए तक देख चुके थे जिसमें कि मौलिक कर्तव्य था। तो इससे आगे देखते हैं तो आगे क्या राष्ट्रपति है। राष्ट्रपति तो आप समझ गए कि अनुच्छेद कितना से है, अनुच्छेद बावन से लेकर अनुच्छेद बासठ तक।
इसके बाद फिर अनुच्छेद तिरसठ से लेकर अनुच्छेद इकहत्तर तक किसका वर्णन किया गया? तो उपराष्ट्रपति का। और अनुच्छेद फिर बहत्तर और तिहत्तर में फिर से राष्ट्रपति का वर्णन किया गया है। यदि प्रधानमंत्री के बारे में देखें तो प्रधानमंत्री का केवल छिहत्तरवें अनुच्छेद में ही उसके शपथ पत्र का, शपथ ग्रहण का वर्णन किया गया है, लेकिन ऐसे प्रधानमंत्री के लिए स्पेशल कोई अनुच्छेद नहीं बनाया गया है। यदि BPSC में देखें इसमें क्या-क्या पूछेगा, सबसे पहले ये समझना चाहिए ना कि राष्ट्रपति में क्या पूछेगा। ये तो अनुच्छेद का क्रम समझ गए। इसमें जो पूछने का क्रम होता है, अब सबसे पहले देखिए कौन से अनुच्छेद में राष्ट्रपति का स्थापना क्यों किया जाना चाहिए, उसका क्या कार्य है, उसका क्या शक्ति है, उसका कौन-कौन से शक्ति कहाँ-कहाँ उपयोग किया जा सकता है। तो ये जितनी भी शक्ति है कौन से अनुच्छेद में किसका वर्णन किया गया है, ये थोड़ा पढ़ लीजिए। आपको याद नहीं भी होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये टॉपिक इतना भी जटिल नहीं यदि, लेकिन हाँ आप यदि क्रम याद करके रखते हैं, जैसे कि बावन से बासठ तक और बहत्तर तिहत्तर अनुच्छेद राष्ट्रपति के लिए है और तिरसठ से लेकर इकहत्तर तक अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के लिए है, तो ये यदि क्रम आपको यदि पता होता है तो आप क्या कर पाएंगे। यदि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा आपके पास तो उसमें ऑप्शन मिलता है ना, चार पांच ऑप्शन मिलता है आपको। BPSC में अभी पांच ऑप्शन कर दिया ऑप्शन ई लगा के, लेकिन अदर कंपटीशन जैसे दरोगा या एनटीपीसी कोई भी एग्जाम देते हैं तो उसमें चार ऑप्शन मिलेगा। तो आप ऑप्शन के अनुसार उसको डिसाइड कर पाएंगे। और यदि आप एक दो बार पढ़े हैं कि ये अनुच्छेद चौवन में क्या है, अनुच्छेद छप्पन में क्या है, अनुच्छेद अंठावन में क्या है, अनुच्छेद बासठ में क्या है, तो ये यदि आप क्रम देख लीजिएगा तो आपको बेनिफिट ये होगा कि आप एग्जाम हॉल में ऑप्शन देखने के बाद आपके दिमाग में आएगा ओ इसके बारे में ये कहा है, और आप क्वेश्चन कहीं ना कहीं सही कर पाएंगे। और ये रणनीति आपको कम मेहनत में अच्छा फ़ायदा देने वाला है, तो इसीलिए आप इस रणनीति के साथ पढ़िए। इसके बाद उपराष्ट्रपति में भी आपको यही पढ़ना है, उपराष्ट्रपति का क्या है, यदि राष्ट्रपति अनुपस्थित रहता है तो अनुच्छेद कौन से अनुच्छेद के कारण उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति का भार मिलेगा। शपथ, प्रधानमंत्री का शपथ कौन दिलवाता है, उपराष्ट्रपति का शपथ ग्रहण कौन करवाता है, उपराष्ट्रपति या राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है, क्योंकि उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति का निर्वाचन में तो आम जनता भाग नहीं लेता, मतलब प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लेता, भाग तो अप्रत्यक्ष रूप से लेता है, क्योंकि जो आम जनता के द्वारा चुना गया प्रत्याशी होता है वो प्रत्याशी ही मत देते हैं, तो अप्रत्यक्ष रूप से भाग लेता है।
तो ये कौन से अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया, ये सब अनुच्छेद का क्रम समझिए। और यही अनुच्छेद यदि आप क्रम समझ लेते हैं और ये अनुच्छेद याद रख लेते हैं तो आपको कहीं भी दिक्कत नहीं होगा। फिर इसके बाद साथ ही, इसके साथ ही आप ये देखिए कि आपको राष्ट्रपति बनना है, क्योंकि राष्ट्रपति तो कोई भी बन सकता है, आम नागरिक भी बन सकता है, कोई भी नहीं, लेकिन उसकी योग्यता भी तो कुछ लिमिटेड है। जैसे कि आपको BPSC पास करने के लिए ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है, तो उसी प्रकार से आपको राष्ट्रपति बनना है तो राष्ट्रपति बनने के लिए कितना एज निर्धारित किया गया है, तो एज 35 साल, 35 साल के अलावा वो भारत का नागरिक हो, नागरिक के अलावा भी जो भी उसका जो क्राइटेरिया होता है आप वो पूरे क्राइटेरिया को याद रखिए, क्योंकि ये क्राइटेरिया से क्वेश्चन पूछता है। साथ में आपको पूछेगा, आप कुछ राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति का एक क्रम देख लीजिए, पहला राष्ट्रपति कौन बना, तो राजेंद्र प्रसाद, ये तो सबको याद होता है। तो जो चीज़ देखिए सबको याद है वो चीज़ कभी भी एग्जामिनर नहीं पूछेंगे। और जो चीज़ करेंट में जैसे कि अभी वर्तमान में हुआ तो वो भी नहीं पूछेंगे, लेकिन पूछेंगे कौन, तो जो बीच में हुए और जो प्रसिद्ध है लेकिन उस पर लोग इग्नोर करके निकल जा रहा है, वो क्वेश्चन अक्सर पूछता है। जैसे सेकेंड कौन हुए, थर्ड कौन हुए, या अब महिला सबसे पहले महिला राष्ट्रपति कौन हुए, तो ये एक क्रम होता है, ये समझने वाला है। बस यही चीज़, चीज़ को आप समझिए, यही सब टॉपिक है जो एग्जाम में पूछता है और आपको यही चीज़ सब समझना होगा। पढ़ने टाइम में इस बात को फोकस करके पढ़ना होगा, इस बात को समझते हुए पढ़ना है कि आप हम ये सब टॉपिक पढ़ेंगे, जो बाकी एक्स्ट्रा है उसको छोड़ देंगे, जिससे कि आप एक स्मार्ट स्टडी कर पाएंगे, कम टाइम में बहुत ज़्यादा फैक्ट को अपने अंदर संग्रहित कर पाएंगे, जिसकी वजह से आप एग्जाम में बहुत बेहतर रिजल्ट ला सकते हैं। तो आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।